डब्लू एसर वेलफेर फांडेशन में आप सभी का स्वागत है डब्लू एसर वेलफेर फांडेशन की स्थापना नवंबर 2019 में मुंबई महाराष्ट में की गई है यह एक NGO है जिसका उब्देश है समाजी कारे करना समाजी कारे करने के लिए लोगों को प्रेलित करना और उसके साथ साथ समाज के गरीब पिछले वर्क को फाइनेंसिली मजबूत करना पिछले एक साल में संस्थाप ने कई अलग-अलग समाजी कारे किये हैं और करते आ रहे हैं सन 2020 में आई कोईड महामारी में भी WSR फांडेशन ने PM केर फंड में 22,000 रुपे से भी जादा की मदद की है पिछले एक साल में संस्थाप पर कई संकटाए लेकिन हमने उसका डट कर मुकाबला करके पहला एनुवल दे से लिपेट किया जिसका सारा श्रेज आता है हमारे पैनल लीडर्स को WSR वेलफेर फांडेशन की नए नए जानकारी के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें क्या आप या आपके परचित के जीवन में आर्थिक समस्याएं हैं जो पीछा नहीं छोड़ रही है क्या आप या आपके परचित अकसर अनफिट होते हैं या हर मौसम की शुरुआत में बीमार हो जाते हैं क्या आप या आपका परचित अकसर ये सोचता है कि मैं कल से ब्यायाम शुरू करूंगा और वो कल कभी आता ही नहीं है WSR Welfare Foundation आपके लिए लेकर आया है दो चीजे एक साथ Wealth प्लस Health आज की तारीख में कई लोग Health पर कई Wealth खर्च करते हैं यहाँ पर आपको दोनों एक साथ मिलने वाला है अब Wealth प्लस Health कैसे मिलने वाला है यह समझने के लिए वीडियो को आपको बिना इसकीप किये अंत तक देखना होगा जिससे आपको प्लान की सारी जानकारी आसानी से मिल सके जैसे ही आप इस सिस्टम से जुरते हैं उसी दिन से आपको योगा का फुल सर्टिफिकेट मिलता है जिसका मारकेट कोश्ट है 35,000 रुपे प्लस योगा 10,000 साल पुरानी देन हमको मिली है जिसका उलेग रिगवेद में पाया गया है योग में कई प्रकार की अभ्यास पदती है जिसमें मुक्य है ज्यान योग, भक्ती योग और कर्म योग योग की सकती का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि हमारे प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी ने संयुक्त राष्ट में 21 जून को योग दिवस मनाने का प्रस्थाव रखा योग ही विज्यान शक्ती और चमतकार है जो हमारे जीवन में बदला उला सकता है इसलिए हमने WSR Welfare Foundation में योग के महत्तो को समझाने का प्रयास किया है WSR Plan B को समझाने से पहले मैं आपको कुछ बातें साफ कर देता हूँ WSR कोई कंपनी नहीं है WSR में कोई प्रोड़क्ट खरीदना या बेचना नहीं है WSR कोई MLM नहीं है WSR में कोई binary नहीं है और ना ही कोई scheme है WSR Plan B कोई crowd funding भी नहीं है तो आएए Plan B को बिस्तार से समझते हैं Plan B का ratio है 1 to 3 WSR के Plan B में इस तरह से joining आएगी ये matrix WSR Foundation ने register किया है इस तरह से Plan B में joining होगी और पहला volunteer zero level देगा अगर आपका ID किसी के zero level पर होगा तो आपका सारा donation एक ही volunteer को जाएगा या आप किसी volunteer के 2 या 3 number पर होगे तो आपका donation 3 volunteer को donate होगा जो होगा per volunteer 300-300 रूपे आपके payment link में अगर ये screen दीख रही है तो आपको आपका payment उपर दिये गए 3 लोगों को per volunteer 300 रूपे देना होगा उपर दिख रहे 3 लोगों को आपको call करके उनके दिये गए account में payment करना है और send payment link पर click करना है payment मिलने का confirmation मिलते ही ये 3 लोग आपके link को accept करेंगे जो उनके उनके dashboard में दिखाई देगा इस तरह से दोस्तों आपके volunteer के ID एक्टिवेट हो जाएगा अगर आपको इस तरह की payment link आपके volunteer profile में show हो रहा है तो आपको आपका donation एक ही volunteer को जाएगा आपको एक ही volunteer को donation send करना है तो send payment link पे click करना है receiver के dashboard पे आपका request जाएगी जैसे आपके payment का confirmation मिलता है वो आपके link accept करेगा और आपका ID एक्टिवेट हो जाएगा payment send करने में अगर आपको कोई दिक्कत हो कोई परिशानी हो जाती है तो send payment link में foundation का account number है आप वहाँ सारा payment send करके admin द्वारा आपके volunteer के ID एक्टिवेट कर दिया जाएगा इस तरह से दोस्तों आपको काफी clarity आए होगी प्लान के बारे में 0 level पे आपके down में एक volunteer का ID आएगा तो आपको आपके donation के 900 रुपे आपको देगा पहले level पर आपके volunteer ID के down में 9 volunteer आएगे उन 9 ID में से 6 volunteer आपको 300 रुपे देंगे उसमें से आपको प्लान B में एक re-entry लेना अनिवार होगा पहले level का social activity donation कुछ इस तरह से होगा 2 level में आपके volunteer ID के नीचे 27 volunteer आएगे उसमें से 18 volunteer ही आपको 300 रुपे देंगे और आपको प्लान A में 2 ID, प्लान B में 1 ID लेना अनिवार होगा 2 level का social activity donation कुछ इस तरह से होगा 2 level में आपको 32 रुपे social activity के लिए donation मिलेगा 3 level पर आपकी volunteer ID के down में 81 ID आएगे उसमें से 54 volunteer आपको 300 रुपे का donation देंगे उसमें से आपको प्लान A में 8 ID और प्लान B में 1 ID लेना अनिवारे होगा 3 level पर आपको 900 रुपे admin चार्ज लेगा तो कुल मिला कर 3 level की income कुछ इस तरह से होगी 3 level पर आपको social activity के लिए 10,200 रुपे donation मिलेगा और आपका ID सिस्टम से बाहर हो जाएगा लेकिं री ID के सारे ID सिस्टम में ही रहेंगे और उस ID को भी donation मिलते रहेगा दोस्तों प्लान A का वीडियो हमारे WSR Welfare Foundation यूटूब चैनल पर अल्डेडी है नए-ने अपडेट की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि WSR की नए जानकारी सबसे पहले आपको नोटिफाई हो एक बात आपको नोटिस करना चाहता हूँ इस वीडियो में मैं बार बार हर लेबल पर Social Activity Donation शब्द का इस्तिमाल कर रहा हूँ तो Social Activity Donation क्या है WSR की हर लेबल पर आपको आपके आसपास Social Activity करना अनिवार है ये डोनेशन आपको उसी कारी के लिए मिल रहा है WSR का में उप्देश है Social Activity करना और आप WSR Foundation के वालेंटियर है तो आपका फर्ज बनता है आपके आसपास एक समाजी कारे करें और आपके आसपास के लोगों को WSR Foundation का उप्देश बताना और उन लोगों को भी WSR Foundation में शामिल करना दोस्तों यहाँ पर आपको सारे Receiver Donation का Total दिखाए देगा अगर आप किसी वालेंटियर को WSR Foundation में रेफर करते हैं इंट्रोड्यूस करते हैं तो उसके लिए आपको अलग से Donation मिलता है जो आपके Referral Benance में दिखाए देगा रिक्वेश फार विड्डॉल में जब आपके ID के डाउन में रिफंड या लेबल के लिए ID आएगी तभी आप विड्डॉल लगा सकते हैं रुपे 900, रुपे 1800 के सामने 0 लेबल एंड फर्स्ट लेबल ID ओपन इस प्रकार से शो हो रहा है इसका मतलब आप इस लेबल का विड्डॉल लगा सकते हैं लेकिन सेकेंड एंड थर्ड लेबल ओपन नहीं होगी उसका विड्डॉल आप नहीं लगा सकते हैं वालेट विड्डॉल के पेज पर विड्डॉल रिलेटेट सारी जानकारी दी गई है उसे पढ़कर समझ कर ही विड्डॉल लगाएं रिक्वेश स्टेटस में आप विड्डॉल स्टेटस को देख सकते हैं दोस्तो आगे बढ़ने से पर विडियो को एक लाइक जरूर कर दें आपका एक लाइक हमारा confidence बढ़ा देता है तो दोस्तो इस पेज में सबसे टॉप पर आपको WSR Foundation का account number दिया गया है उस account पर आपको एक ID के 1100 रुपे payment करके उसका screenshot लेना है यहाँ पर जिस volunteer ने आपको WSR से introduce किया है उसका volunteer ID डाल सकते हैं अगर आप social media के माध्यम से आए हैं तो उसे रिक्त ही छोड़ दें या फिर वहाँ पर आप 000 भी डाल सकते हैं जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा कि आपको foundation के account में 1100 रुपे एक ID का payment करके बच्चों का photo, आधार card, pen card या कोई अन्य photo ना लगाएं अगर इस तरह का कोई screenshot होगा तो उस ID को image डिलिट कर दिया जाएगा admin द्वारा आपको आपका पूरा नाम, edge पर bank account या आधार card से बिलकुल वैसे ही लिखना है mobile number वही दे जो आपके पास हो और उसकी incoming सेवा भी शुरू हो यहाँ पर आपको email ID डालना है अगर आपके पास email ID नहीं है तो आप नया बनवा सकते हैं या नहीं होगा तो भी चलेगा लेकिन दोस्तों अगर आपको profile में कुछ भी update करना होगा future में तो आपको अपने register email से ही email करना होगा यहाँ आपको आपका state tragic choose करना है आपके city या district का नाम यहाँ पर डालना है यहाँ आपको bank details को click करना है और आपका bank details fill करना है यह process आप withdrawal से पहले कर सकते हैं अगर आपने bank details fill नहीं किया है तो आपका withdraw digit कर दिया जाएगा आपके पश्चत यह रकम किसी दिया जाए उसका नाम यहाँ पर fill करना है उसके साथ आपका क्या रिष्टा है जैसे कि मा, बाप, भाई, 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 वाई, वित्यादी आपको कोई भी एक password रखना है जो आसानी से आपको याद रहे वही password दुबारा से यहाँ पर आपको fill कर देना है उपर दिये गए box में आपको click करना है terms and condition हमने website पर दे दिये हैं उसे एक बार जरूर पढ़ें उसके बाद ही आप यहाँ पर accept करें आप जैसे ही submit data पर click करते हैं आपके दिये गए mobile number पर आपको register का message प्राप्त होगा 24 से 48 घंटे की भीतर आपकी ID एक्टिवेट हो जाएगी re-entry जैसे हमने level payment के चार्ट में दिया है वैसे ही सभी volunteer को re-entry लेना अनिवार है re-entry plan A and B में volunteer रहेंगे आज़ पर plan registration fees भी अलग-अलग होगा तो आईए एक दूसरी की मदद करके देश की भी मदद करें WSR सिस्टेम की जै हो हर level की withdrawal के लिए KYC सब्मिट करना अनिवार है हर level का donation आपके बाद volunteer को social media promotion और feedback वीडियो दियना अनिवार होगा जो हमारे official channel पर publish किया जाएगा pen details fill करना अनिवार होगा अगर नहीं किया तो withdrawal request reject कर दिया जाएगा हर level पर अलग-अलग social activity करना अनिवार होगा ऐसा ना करने पर आपका ID next level पर qualified नहीं होगा label donation के बाद एक week में ही आपको social activity करना अनिवार होगा ये एक auto pool non working plan है इसलिए label के लिए कोई भी time duration नहीं है wallet withdrawal पेच पे सारी जानकारी नोटिस पढ़कर ही आपको withdrawal लगाना है इस प्लान से जुड़ने के लिए आज ही संपर्क करें